हाँ जी दोस्तों, मैं हूं वी एस राजावत। आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। दोस्तों, Mission Gyan के CET ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी मित्रों का बार बार स्वागत, अभिनंदन। दोस्तों, अपन भारत के प्रमुख उद्योग कर रहे थे और प्रमुख उद्योगों में एक सूती वस्त्र उद्योग की बात मैं कर गया था। अब इसके आगे अपन कंटिन्यू करते हैं। तो देखिए, आगे कंटिन्यू करने के लिए मैं बात कर रहा हूं लोहा इस्पात उद्योग की। सूती वस्त्र उद्योग अपन ने देख लिया था, बात कर रहा हूं मैं लोहा इस्पात उद्योग। इसमें से प्रश्न आ रहा है बेटा, वो चार प्रश्न अलग अलग एग्जाम्स में आ चुके हैं, वो मैं बताऊंगा। लोहा इस्पात उद्योग गौर से देखना, अभी हाल ही इन छह महीने के अंदर इसमें से चार प्रश्न आ चुके हैं। लोहा इस्पात उद्योग, तो सबसे पहली बात तो लोहा इस्पात उद्योग है, इसको बेटा मौलिक या आधारभूत या कोर इंडस्ट्री भी कहते हैं। मौलिक उद्योग कह दो, आधारभूत उद्योग कह दो, कोर इंडस्ट्री कह दो। क्यों? क्योंकि लोहा और इसी का एक नाम और है धूरी उद्योग, धूरी, इसको धूरी उद्योग भी कहा जाता है। इसको मौलिक, आधारभूत या कोर इंडस्ट्री क्यों कहते हैं बेटा? लोहा इस्पात उद्योग एक ऐसा उद्योग है जिसके चारों ओर संपूर्ण इंडस्ट्री घूमती है। कोई सा भी उद्योग हो, बाकी सभी उद्योगों को मशीनरी की ज़रूरत होती है और सभी मशीनों को, सभी उद्योगों को मशीनरी उपलब्ध करवाने का काम है वो लोहा इस्पात उद्योग के द्वारा किया जाता है, इसीलिए इसको धूरी उद्योग कहा जाता है। ध्यान रखना, अगर बात करें कि भारत में प्रथम लोहा इस्पात उद्योग, तो भारत में प्रथम लोहा इस्पात उद्योग है, इसकी स्थापना हुई थी कुल्टी में। कुल्टी और कुल्टी है पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल। भारत में प्रथम लोहा इस्पात उद्योग की स्थापना कुल्टी में हुई थी और कुल्टी कहाँ? पश्चिम बंगाल में है। यहाँ आपको ध्यान रखनी है कि अगर इसकी स्थापना का वर्ष पूछे, इसकी स्थापना का वर्ष पूछे तो अठारह सौ सत्तर में इसकी स्थापना हुई थी और उत्पादन कार्य पूछे तो उत्पादन कार्य अठारह सौ चौहत्तर से प्रारंभ हुआ था। उत्पादन कार्य अठारह सौ चौहत्तर से प्रारंभ हुआ। दूसरी बात, उन्नीस सौ सात में उन्नीस सौ सात में जमशेदपुर में उन्नीस सौ सात में जमशेदपुर में जमशेदपुर में बेटा टाटा के द्वारा लोहा इस्पात उद्योग वो स्थापित किया गया। और जमशेदपुर कहाँ? जमशेदपुर झारखंड में। तो ध्यान रखना, लोहा इस्पात उद्योग की बात करें तो पहली बात तो हमने कही कि लोहा इस्पात उद्योग है, मौलिक उद्योग है, आधारभूत उद्योग है, कोर उद्योग है, धुरी उद्योग है। बाकी सभी उद्योग है लोहा इस्पात उद्योग के इर्द गिर्द ही घूमते हैं, क्योंकि सभी उद्योगों को बेटा मशीनरी की ज़रूरत होती है और उद्योगों को मशीनरी उपलब्ध करवाने का काम है वो बेटा जी किसके द्वारा किया जाता है? वो आपके लोहा इस्पात उद्योग के द्वारा ही किया जाता है। <coughs> भारत में प्रथम लोहा इस्पात उद्योग इसकी स्थापना कुल्टी पश्चिम बंगाल में हुई थी और इसकी स्थापना अठारह सौ सत्तर में हुई और अठारह सौ चौहत्तर में यहाँ उत्पादन कार्य वो शुरू हो गया था। ध्यान रखना उन्नीस सौ सात में जमशेदपुर में, जमशेदपुर जो कि झारखंड में है, यहाँ लोहा इस्पात उद्योग की स्थापना है वो की गई। दोस्तों ध्यान रखना, लोहा इस्पात उद्योग में खास करके भारत में दूसरी और तीसरी पंचवर्षीय योजना, सेकंड व थर्ड फाइव ईयर प्लान है, फाइव ईयर प्लान में लोहा इस्पात उद्योगों की स्थापना पे बल दिया गया था। तो दूसरी तो पंचवर्षीय योजना और दूसरी ही औद्योगिक नीति। दूसरी पंचवर्षीय योजना ये भी नाइनटीन फिफ्टी सिक्स की है और सेकंड इंडस्ट्रियल पॉलिसी है इंडिया की, वो भी नाइनटीन फिफ्टी सिक्स की है। तो दूसरी तो पंचवर्षीय योजना और दूसरी औद्योगिक नीति में लोहा इस्पात उद्योगों की स्थापना पर विशेष रूप से बल दिया गया था। देखिए कहाँ कहाँ लोहा इस्पात उद्योग है वो स्थापित किए गए, तो ये अपन देखते हैं। और बेटा इनमें से प्रश्न पूछे जा चुके हैं, चार प्रश्न अलग अलग एग्जाम से पूछे जा चुके हैं। क्या प्रश्न पूछे हैं वो भी मैं बता दूंगा। देखो दूसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान, सेकेंड फाइव ईयर प्लान के दौरान तो भारत में तीन जगह लोहा इस्पात उद्योग स्थापित हुए, भिलाई, राउरकेला, दुर्गापुर। और तीसरी फाइव ईयर प्लान है, फाइव ईयर प्लान, तीसरी फाइव ईयर प्लान के दौरान बेटा बोकारो में लोहा इस्पात उद्योग स्थापित किया गया, बोकारो, बोकारो। ध्यान रखना भिलाई, भिलाई किस राज्य में? भिलाई वर्तमान समय में छत्तीसगढ़ राज्य में है। राउरकेला उड़ीसा राज्य में है। दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में है। बोकारो वर्तमान समय में झारखंड राज्य में है। अब किस देश के सहयोग से ये स्थापित हुए ये भी आपको ध्यान में होना चाहिए। भिलाई में बेटा जो स्थापित किया गया वो सोवियत संघ, आज के समय में आप इसको रूस कह सकते हैं, सोवियत संघ के सहयोग से इसकी स्थापना हुई। राउरकेला में आप देखें तो राउरकेला में जर्मनी के सहयोग से इसकी स्थापना हुई। दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में आप देखें तो ये ब्रिटेन के ब्रिटेन के सहयोग से इसकी स्थापना हुई है। और बेटा बोकारो जो कि झारखंड में है, इसकी स्थापना भी सोवियत संघ के सहयोग से की गई है। अब बेटा मैं प्रश्न बताता हूं, पिछला जो पी एस आई का पेपर हुआ उसमें तो पेपर सेटर ने यह प्रश्न पूछा कि भारत में ब्रिटेन की सहायता से लोहा इस्पात उद्योग की स्थापना कहां की गई है। भारत में ब्रिटेन की सहायता से लोहा इस्पात उद्योग इसकी स्थापना कहां की गई है? तो भारत में ब्रिटेन की सहायता से लोहा इस्पात उद्योग है, इसकी स्थापना बेटा पश्चिम बंगाल में की गई है। दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में इसकी स्थापना की गई। ये प्रश्न पी एस आई के एग्जाम में पूछा हुआ है। नंबर दो, बेटा जो वीडियो का एग्जाम्स हुआ था, वीडियो के एग्जाम्स में प्रश्न पूछ लिया गया था कि निम्न में से किस लोहा इस्पात उद्योग की स्थापना है वो स्वतंत्रता से पहले हुई। निम्न में से किस लोहा इस्पात उद्योग की स्थापना स्वतंत्रता से पहले हुई, ये प्रश्न वीडियो के एग्जाम्स में पूछ लिया गया। तो एक तो दे दिया भिलाई दे दिया, राउरकेला दे दिया, दुर्गापुर दे दिया और जमशेदपुर दे दिया। तो बेटा जो भिलाई, राउरकेला और दुर्गापुर है ये तो दूसरी पंचवर्षीय योजना में है और दूसरी पंचवर्षीय योजना का टाइम पीरियड उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ तक रहा है, यानी ये तीनों तो स्वतंत्रता के बाद के हैं। तो जिनको ये पता था कि भिलाई, राउरकेला और दुर्गापुर दूसरी पंचवर्षीय योजना की देन है, तो अपने आप उत्तर कौन सा हो गया? जमशेदपुर हो गया, क्योंकि बचा ही कौन सा? जमशेदपुर। ये वीडियो के एग्जाम्स में प्रश्न दिया गया। रिट का जो एग्जाम हुआ, रिट के एग्जाम में जो प्रश्न दिया गया वो दिया गया मेरे बच्चों कि जमशेदपुर में लोहा इस्पात उद्योग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो जमशेदपुर में लोहा इस्पात उद्योग की स्थापना उन्नीस सौ सात में हुई थी। तो देखिए तीन प्रश्न हैं ये बेटा लोहा इस्पात उद्योग के अलग अलग एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। अब अगली अपन बात करें तो पहले अपन सारे उद्योगों को समझ लेते हैं, फिर इसके की पॉइंट्स देख लेंगे।
तीसरा अपन बात कर रहे हैं पर्यटन उद्योग। पर्यटन की भी बातें कर लेता हूं। पर्यटन उद्योग, देखिए अगर भारत के पर्यटन उद्योग की बात करें, पर्यटन उद्योग बेटा, वो सबसे पहली बात तो ध्यान रखना कि भारत में पर्यटन को उद्योग का दर्जा, भारत में पर्यटन को उद्योग का दर्जा देने वाला दर्जा देने वाला प्रथम राज्य कौन सा है? तो भारत में पर्यटन को उद्योग का दर्जा देने वाला प्रथम राज्य है वो राजस्थान है, राजस्थान। ठीक है साहब। और ये कब दिया गया था? ये दिया गया था चार मार्च चार मार्च उन्नीस सौ नवासी को ये दर्जा दिया गया था। किस समिति की सिफारिश पे? मोहम्मद यूनुस समिति, मोहम्मद यूनुस समिति की सिफारिश पर। तो ध्यान रखना, भारत में पर्यटन को सबसे पहले उद्योग का दर्जा देने वाला राज्य राजस्थान रहा है। राजस्थान में चार मार्च उन्नीस सौ नवासी को मोहम्मद यूनुस समिति की सिफारिश पर पर्यटन को उद्योग का दर्जा है वो दिया गया था। दोस्तों ध्यान रखना, पर्यटन है, इस पर्यटन को निर्धुम निर्धुम या धुआं रहित उद्योग भी कहते हैं। पर्यटन को निर्धुम या धुआं रहित उद्योग कहते हैं। क्यों? क्योंकि बाकी जितनी भी इंडस्ट्री होती है उसके साथ धुआं जुड़ा हुआ है। हुँ? बाकी जितनी भी इंडस्ट्री उनमें मशीनरी होती है और जहां मशीनरी होगी वहां धुआं होगा। पर पर्यटन एक ऐसा उद्योग है जिसमें पर्यटन स्थल आते हैं और पर्यटन स्थलों को देखने के लिए आप और हम जाते हैं। यानी पर्यटन स्थल हैं और पर्यटक हैं। अब ये मशीनरी तो है नहीं, तो बेटा ये धुआं नहीं छोड़ते हैं, इसलिए इसको धुआं रहित या निर्धुम उद्योग की उपमा भी दी जाती है। ध्यान रखना बेटा, अगर बात करूं मैं भारत की, भारत में पर्यटन विकास के लिए एक संस्था I T D C, I T D C, Indian Tourism Development Corporation, भारतीय पर्यटन विकास निगम, और I T D C इसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में, नई दिल्ली में। तो ध्यान रखना, भारत में पर्यटन विकास के लिए जो संस्था काम करती है वो I T D C है। I T D C की स्थापना नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में हुई और इसका मुख्यालय क्या, नई दिल्ली में। इसी प्रकार हमारे राजस्थान में हमारे राजस्थान में पर्यटन विकास के लिए एक संस्था काम करती है R T D C, Rajasthan Tourism Development Corporation, Rajasthan पर्यटन विकास निगम। ये राजस्थान में पर्यटन विकास के लिए काम करता है। आर टी डी सी से जुड़ी हुई बातें ध्यान रखना।
बेटा आर टी डी सी है, इसकी आ, पूछे कि आर टी डी सी की स्थापना किस समिति की सिफारिश पे है, तो आर टी डी सी की स्थापना हुई थी कांता ठाकुर समिति की सिफारिश पे, कांता ठाकुर। अगर पूछता कि स्थापना, तो इसकी स्थापना हुई थी चौबीस नवंबर उन्नीस सौ अठहत्तर को, चौबीस नवंबर उन्नीस सौ अठहत्तर को। कार्य प्रारंभ, यानी आर टी डी सी ने अपना काम कब से प्रारंभ किया था, तो आर टी डी सी ने अपना काम प्रारंभ किया था, वो किया था एक अप्रैल एक अप्रैल उन्नीस सौ उन्यासी से। और अगर पूछता है कि इसका हेड ऑफिस, तो इसका हेड ऑफिस मुख्यालय है वो कहाँ बेटा, वो जयपुर में है। तो ध्यान रखना, भारत में पर्यटन विकास के लिए काम करने वाली संस्था I T D C और राजस्थान में पर्यटन विकास के लिए काम करने वाली संस्था है वो है आर टी डी सी। ध्यान रखना, भारत में सर्वाधिक विदेशी पर्यटक जो आते हैं, भारत में सबसे ज़्यादा विदेशी पर्यटक जो आते हैं वो बेटा संयुक्त राज्य अमेरिका से आते हैं। भारत में सर्वाधिक विदेशी पर्यटक संयुक्त राज्य अमेरिका से आते हैं और राजस्थान में सर्वाधिक विदेशी पर्यटक आप देखें तो राजस्थान में सर्वाधिक विदेशी पर्यटक है वो फ्रांस से आते हैं। बेटा कल के अखबार में मैं पढ़ रहा था, तो ध्यान रखना राजस्थान की जी डी पी में पर्यटन का योगदान बारह प्रतिशत है। ध्यान रखना राजस्थान के संबंध में खासकर कल के अखबार में आया है, राजस्थान की जी डी पी में पर्यटन का योगदान, पर्यटन का योगदान, तो राजस्थान की जी डी पी में पर्यटन का योगदान है वो बेटा कितना प्रतिशत है, बारह प्रतिशत योगदान है। ये उन्नीस दिसंबर दो हज़ार बाईस का जो पेपर था उसमें भास्कर, उसमें ये आया था कि राजस्थान की जी डी पी में पर्यटन का बारह प्रतिशत योगदान है। अब तो ये पर्यटन की अपन ने बात की। इसी प्रकार से अपन बात करें बेटा, देखो लोहा इस्पात उद्योग की बात यहाँ कर रखी है, तो लोहा इस्पात उद्योग में आपने देखा है कि भिलाई जो कि छत्तीसगढ़ में है, सोवियत संघ के सहयोग से इसकी स्थापना हुई है। राउरकेला उड़ीसा में है जो जर्मनी के सहयोग से है। दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में है जो इंग्लैंड के सहयोग, इंग्लैंड के दो या ब्रिटेन के दो बात एक ही है। बोकारो झारखंड में है जो कि सोवियत संघ के सहयोग से है। फिर दोस्तों अपन ने बात की कि अपन बात करते हैं अब सीमेंट की। सीमेंट की अपन बात करें, सीमेंट दोस्तों सीमेंट में आप देखें तो दुनिया में सीमेंट के उत्पादन में पहला स्थान तो है चीन का और दूसरा स्थान है हमारे भारत का। सीमेंट के उत्पादन में आप देखें तो सीमेंट के उत्पादन में पहला स्थान दुनिया में चीन का आता है, दूसरा स्थान हमारे भारत का आता है। और भारत में अगर सीमेंट का प्रथम कारखाना पूछ ले, प्रथम कारखाना, कि पहला कारखाना सीमेंट का कब स्थापित हुआ, तो पहला कारखाने की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चार में। कहाँ हुई थी? मद्रास में। मद्रास। भारत में प्रथम सीमेंट कारखाने की स्थापना उन्नीस सौ चार में कहाँ हुई थी? मद्रास में हुई थी। अगर भारत में सीमेंट का पूछे सर्वाधिक उत्पादन, कि भारत में सीमेंट का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है, तो भारत में सीमेंट का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य है वो है राजस्थान। राजस्थान में प्रथम कारखाना, तो राजस्थान में प्रथम कारखाने की स्थापना है वो हुई लाखेरी, लाखेरी बूंदी में, लाखेरी बूंदी में। और जिस कंपनी ने ये स्थापना की उसका नाम है Click Nixon company, A C C associate cement company भी इसका नाम है। आ, बेटा उन्नीस सौ तेरह में इसकी स्थापना का प्रस्ताव था, उन्नीस सौ पंद्रह में इसकी स्थापना हुई थी, उन्नीस सौ सत्रह में यहाँ उत्पादन कार्य शुरू हो गया था। अगर स्वतंत्रता के बाद प्रथम पूछे, स्वतंत्रता के बाद प्रथम, तो स्वतंत्रता के बाद प्रथम है वो उन्नीस सौ तिरपन सवाई माधोपुर, सवाई माधोपुर। और यहाँ पे जिस ब्रांड की सीमेंट बनी थी वो था त्रिशूल छाप, त्रिशूल छाप सीमेंट यहाँ बनाई गई। तीसरी चीज अगर पूछे सफेद सीमेंट का पहला कारखाना, सफेद सीमेंट, तो सफेद सीमेंट का पहला कारखाना है राजस्थान में गोटन नागौर, गोटन नागौर। और गोटन है, गोटन नागौर में इसकी स्थापना नाइनटीन एटी फोर में हुई थी। दोस्तों ध्यान रखना, हमारे राजस्थान में सीमेंट उत्पादन के लिए सबसे अनुकूलतम जिला है वो चित्तौड़गढ़ है। कारण बेटा सीमेंट का कच्चा माल है, सीमेंट का कच्चा माल होता है चूना पत्थर, और हमारे राजस्थान में चूना पत्थर के सबसे ज़्यादा भंडार है वो चित्तौड़ में हैं, इसीलिए चित्तौड़ को सीमेंट उत्पादन के लिए सबसे अनुकूलतम माना जाता है। तो देखिए सीमेंट उद्योग की हमने बात की, तो बेटा सीमेंट के अपन बात कर रहे हैं तो सीमेंट के उत्पादन में विश्व में पहला स्थान चीन का आता है, दूसरा भारत का आता है। भारत में पहला सीमेंट कारखाना उन्नीस सौ चार में मद्रास में स्थापित किया गया। भारत में सीमेंट का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य है वो राजस्थान है। राजस्थान में प्रथम सीमेंट कारखाने की स्थापना लाखेरी बूंदी में हुई थी। हुँ? स्वतंत्रता के बाद प्रथम कारखाने की स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में सवाई माधोपुर में हुई थी। राजस्थान में सफेद सीमेंट का पहला कारखाना गोटन नागौर में उन्नीस सौ चौरासी में स्थापित किया गया। और राजस्थान में सीमेंट उत्पादन के लिए सबसे अनुकूलतम जो जिला है वो कौन सा है? चित्तौड़गढ़ है। क्यों? क्योंकि सीमेंट का कच्चा माल होता है चूना पत्थर, और राजस्थान में चूना पत्थर के सबसे ज़्यादा भंडार है वो बेटा जी कहाँ है? चित्तौड़ में है।
फिर अपन बात करें चीनी उद्योग की, फिर की पॉइंट्स एक, एक बार एक साथ बता दूंगा मैं, पहले ये सारे समझा देता हूं। बेटा अपन बात करें चीनी उद्योग की, तो देखो चीनी चीनी के अगर उत्पादन में आप देखें तो चीनी के उत्पादन में पहला स्थान है वो तो ब्राजील का है और दूसरा स्थान है वो हमारे भारत का है। पर अगर बेटा वो चीनी की खपत पूछे तो चीनी की खपत में भारत का प्रथम स्थान है, भारत का प्रथम स्थान है। ध्यान रखना, चीनी के उत्पादन में दुनिया में पहला स्थान ब्राजील का आता है, दूसरा स्थान भारत का आता है। पर चीनी की खपत में आप देखें तो चीनी की खपत में बेटा भारत का पहला स्थान है। अगर भारत में प्रथम चीनी मिल की बात करें, प्रथम मिल प्रथम मिल तो भारत में प्रथम चीनी मिल है, इसकी स्थापना अठारह सौ चालीस में हुई थी बेतिया बिहार में, बेतिया बिहार में इसकी स्थापना हुई थी। दोस्तों अगर भारत में गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन पूछे, गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन, तो भारत में गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य है उत्तर प्रदेश। पर अगर पूछे कि सर्वाधिक चीनी उत्पादन या चीनी मिले, सर्वाधिक चीनी उत्पादन कि चीनी का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है या सर्वाधिक चीनी मिलों वाला राज्य कौन सा है, तो ये है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र। भारत में सर्वाधिक चीनी मिलें हैं वो भी महाराष्ट्र में हैं और भारत में चीनी का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य है वो भी कौन सा है, महाराष्ट्र है। तो दोस्तों ध्यान रखना, चीनी की बात हम कर रहे हैं तो चीनी की बात में हमने कहा कि चीनी के उत्पादन में पहला स्थान ब्राजील का है, दूसरा भारत का है, पर चीनी की खपत में भारत का प्रथम स्थान है। भारत में पहली चीनी मिल अठारह सौ चालीस में बेतिया बिहार में स्थापित की गई थी। भारत में गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य उत्तर प्रदेश है, पर बेटा जी सर्वाधिक चीनी मिलों और चीनी उत्पादन करने वाला राज्य हमारे से पूछता है तो सर्वाधिक चीनी मिलों का उत्पादन कर सर्वाधिक चीनी उत्पादन करने वाला राज्य है वो महाराष्ट्र है। अब अपन बात कर लेते हैं भारत में पेट्रोलियम उद्योग की, फिर एक साथ अपन के की पॉइंट देख लेंगे सारे। बेटा वो बात कर रहे हैं भारत में पेट्रोलियम उद्योग।
पेट्रोलियम उद्योग। ध्यान रखना मेरे बच्चों, सबसे पहली बात, हमारा भारत है ये पेट्रोलियम का आयातक राष्ट्र है, आयातक राष्ट्र है। भारत खनिज तेल का बेटा क्या करता है? आयात करता है। और एक बार ये प्रश्न भी पूछा हुआ है कि भारत का सर्वाधिक आयात खर्च है वो किस मद पर होता है? भारत का सर्वाधिक आयात खर्च है वो बेटा पेट्रोलियम पर होता है। तो ध्यान रखना, आयातक राष्ट्र है। दूसरी बात, सर्वाधिक आयात खर्च होता है इस पे, कि भारत का सबसे ज़्यादा आयात खर्च किस पे होता है? तो भारत का सबसे ज़्यादा आयात खर्च होता है वो पेट्रोलियम पर ही होता है। तीसरी बात कि सर्वप्रथम खोज भारत में पेट्रोलियम की सर्वप्रथम खोज कहाँ हुई? तो भारत में पेट्रोलियम की सर्वप्रथम खोज अठारह सौ पच्चीस में हुई। कहाँ हुई? डिगबोई, डिगबोई और डिगबोई कहाँ है? असम में। भारत में पेट्रोलियम की सबसे पहले खोज अठारह सौ पच्चीस में डिगबोई, और डिगबोई कहाँ? असम में इसकी खोज हुई थी। अगर पूछे कि भारत में पेट्रोलियम का सर्वाधिक भंडार, सर्वाधिक भंडार, तो भारत में पेट्रोलियम का सर्वाधिक भंडार वाला राज्य है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र। और कितना परसेंट? भारत का लगभग चालीस प्रतिशत तेल भंडार है वो महाराष्ट्र राज्य में है। और महाराष्ट्र में भी कहाँ है? महाराष्ट्र में भी अगर पर्टिकुलर जगह पूछ ले तो बॉम्बे हाई, बॉम्बे हाई। तो पहला स्थान तो महाराष्ट्र का आता है, दूसरा स्थान हमारे राजस्थान का आता है, राजस्थान का दूसरा स्थान है। और भारत का लगभग बीस प्रतिशत तेल भंडार है वो बेटा जी राजस्थान में है। भारत का बीस प्रतिशत तेल भंडार राजस्थान में है। राजस्थान में पेट्रोलियम का विस्तार है वो चौदह जिलों तक है, जिनमें से सर्वाधिक भंडारण वाला जिला है वो बाड़मेर है। राजस्थान में पेट्रोलियम का सर्वाधिक भंडारण है वो चौदह जिलों तक है और इनमें से सर्वाधिक भंडारण वाला जिला है वो आपको पता है बाड़मेर है। बाड़मेर में बेटा तेल भंडारों की खोज करने वाली कंपनी केयर एनर्जी है और पहला तेल कुआं मंगला है जिसमें उनतीस अगस्त दो हज़ार नौ से तेल का जो उत्पादन है वो शुरू हुआ है। और बाड़ पचपदरा बाड़मेर में ही आपको पता है रिफाइनरी की स्थापना भी हो रही है, जो देश में छब्बीसवें क्रम की रिफाइनरी है। इस रिफाइनरी का उद्घाटन बाईस सितंबर दो हज़ार तेरह को सोनिया गांधी ने किया था और इसका जो कार्य है ये बेटा सोलह जनवरी दो हज़ार अठारह को नरेंद्र मोदी ने प्रारंभ किया है। इसे दो हज़ार बाईस तेईस तक पूरा करने का लक्ष्य है वो रखा गया है।
ये जो रिफाइनरी है ये भारत में आ, ये बेटा राजस्थान में जो रिफाइनरी है ये भारत में छब्बीसवें क्रम की रिफाइनरी और राजस्थान में पहले क्रम की रिफाइनरी है। ये Hindustan Petroleum Corporation Limited H P C L और राजस्थान सरकार का संयुक्त उपक्रम है, जिसमें एच पी सी एल और राजस्थान सरकार की हिस्सेदारी है वो चौहत्तर अनुपात छब्बीस रखी गई है। बेटा वो फिर मैंने आपको ध्यान है तो राजस्थान में विजया, मंगला, भाग्यम, राजेश्वरी, कामेश्वरी, सरस्वती, ऐश्वर्या, पूनम ये तेल के क्या हैं, कुएं हैं। इनमें से पूनम तेल का कुआं बीकानेर क्षेत्र में है और बाकी सारे हैं वो बाड़मेर क्षेत्र में है। तो देखिए अब अपन बात कर रहे हैं बेटा जी, इसके जितने भी की पॉइंट्स हैं उनके ऊपर अपन बात करेंगे कि लोहा इस्पात उद्योग की अपन ने बात कर ली थी, इसके आगे अपन बात करें तो देखिए सीमेंट के उत्पादन में भारत का चीन के बाद दूसरा स्थान है। पहला स्थान चीन का है, दूसरा किसका है, भारत का है। ये मैं आपको बता चुका हूं। भारत में प्रथम सीमेंट कारखाने की स्थापना उन्नीस सौ चार में हुई थी। भारत में प्रथम सीमेंट कारखाने की स्थापना उन्नीस सौ चार में हुई। कहाँ हुई थी? मद्रास में हुई। ठीक है। भारत में सीमेंट का सर्वाधिक उत्पादन राजस्थान में होता है, ये भी अपन ने देख लिया है। फिर चीनी की अपन बात करें तो चीनी के उत्पादन की सर्वाधिक औद्योगिक इकाइयाँ महाराष्ट्र राज्य में है। कि भारत में आ, चीनी की सर्वाधिक इकाइयाँ पूछे, चीनी मिलें पूछे तो भी महाराष्ट्र राज्य में है। और भारत में चीनी का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य पूछता है तो भी कौन सा है? महाराष्ट्र है। भारत में प्रथम चीनी उद्योग अठारह सौ चालीस में भारत में प्रथम चीनी उद्योग अठारह सौ चालीस में बेतिया बिहार में स्थापित किया गया था। अठारह सौ चालीस और अठारह सौ चालीस का बेतिया बिहार में इसकी स्थापना की गई थी। चीनी के उत्पादन में आप देखें तो ब्राजील, चीनी के उत्पादन में आप देखें तो ब्राजील के बाद भारत का दूसरा स्थान है। पहला स्थान ब्राजील का है, दूसरा किसका है? अपने भारत का दूसरा स्थान है। जबकि चीनी की खपत में आप देखें तो चीनी की खपत में दुनिया में पहला स्थान है वो, चीनी की खपत में दुनिया में पहला स्थान किसका है? भारत का है। फिर है बेटा रेशम के उत्पादन में भारत का दूसरा स्थान है। रेशम का सर्वाधिक उत्पादन कर्नाटक राज्य में होता है। ध्यान रखना, कॉफी का सर्वाधिक उत्पादन भी कर्नाटक में होता है। रेशम का सर्वाधिक उत्पादन भी कहाँ होता है? कर्नाटक में होता है। फिर है भारत में पेट्रोलियम की सर्वप्रथम खोज अठारह सौ पच्चीस में डिगबोई में हुई थी और डिगबोई कहाँ है? असम में है।
पेट्रोलियम का सर्वाधिक उत्पादन बॉम्बे हाई महाराष्ट्र से होता है, जो कितना परसेंट है? चालीस परसेंट पेट्रोल भंडार हैं वो बेटा जी महाराष्ट्र राज्य में है। वर्तमान समय में भारत भारत का सर्वाधिक आयात खर्च, यह प्रश्न पूछा हुआ है कि भारत का सर्वाधिक आयात खर्च है वो किस मद पर होता है? तो भारत का सर्वाधिक आयात खर्च पेट्रोलियम पर होता है, जो कुल आयात खर्च का लगभग वन थर्ड है। फिर बेटा जी दूसरा स्थान मैंने बता ही दिया, पेट्रोलियम के भंडारण में दूसरा स्थान देखें तो हमारे राजस्थान राज्य का है। भारत का लगभग बीस प्रतिशत तेल भंडार है वो कहाँ है? भारत का लगभग बीस प्रतिशत तेल भंडार है वो राजस्थान में है। भारत का लगभग बीस प्रतिशत तेल भंडार है वो कहाँ है? राजस्थान में है। तो देखिएगा राजस्थान के जितने भी प्रमुख उद्योग हैं उनकी बातें हमने की हैं। एक बार फिर से मैं इनको रिवाइज आपको करवा दूं फटाफट फटाफट, क्योंकि बेटा वो ज़रूरी है इनको जानना कि कौन कौन से उद्योग हैं। तो देखिएगा सबसे पहली बात अपन ने की थी सूती वस्त्र उद्योग की, फिर से सुन लीजिएगा बेटा। नंबर एक, सूती वस्त्र उद्योग हमारे भारत का सबसे प्राचीन और संगठित उद्योग है। भारत में कृषि के बाद सर्वाधिक रोजगार जिस क्षेत्र में मिलता है वो सूती वस्त्र उद्योग में ही मिलता है। दोस्तों ध्यान रखना, भारत में प्रथम सूती वस्त्र मिल की स्थापना है वो अठारह सौ अठारह में कलकत्ता में हुई थी, पर यह असफल रही। प्रथम सफल सूती वस्त्र मिल है, इसकी स्थापना अठारह सौ चौवन में मुंबई में हुई है। फिर अपन ने बात की कि भारत में सूती वस्त्र उद्योग की सर्वाधिक इकाइयां हैं वो गुजरात राज्य में हैं, इसीलिए अहमदाबाद को भारत का बेटा जी मैनचेस्टर कहा जाता है। अहमदाबाद गुजरात में ही है। उत्तरी भारत का मैनचेस्टर हमारे से पूछता है तो उत्तरी भारत का मैनचेस्टर कानपुर को कहा जाता है, जो कि उत्तर प्रदेश में है। दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कोयम्बटूर को कहा जाता है, जो कि तमिलनाडु में है। और बेटा जी अगर बात हम करें कि आ, भारत में सूती वस्त्रों की राजधानी किसे कहा जाता है, तो भारत में सूती वस्त्रों की राजधानी जो कहा जाता है वो कहा जाता है मुंबई को, और मुंबई कहाँ है? महाराष्ट्र में। हमारा भारत सूती वस्त्रों का निर्यात करता है। भारत को सर्वाधिक शुद्ध निर्यात आय वो सूती वस्त्रों से ही मिलती है, और भारत सूती वस्त्रों का सबसे ज़्यादा निर्यात जो करता है वो संयुक्त राज्य अमेरिका को करता है। दूसरा अपन ने बात की बेटा वो की थी लोहा इस्पात उद्योग की। तो ध्यान रखना, लोहा इस्पात उद्योग है, इसको आधारभूत उद्योग कहा जाता है, आ, इसको मौलिक उद्योग कहा जाता है, इसको कोर इंडस्ट्री कहा जाता है, इसको धुरी उद्योग कहा जाता है, क्योंकि बाकी सारी इंडस्ट्री है वो लोहा इस्पात उद्योग के चारों ओर ही घूमती है।
दोस्तों ध्यान रखना, भारत में सबसे पहले लोहा इस्पात उद्योग है ये कुल्टी पश्चिम बंगाल में स्थापित किया गया था। स्थापना हुई थी इसकी अठारह सौ सत्तर में और इसने अपना उत्पादन कार्य शुरू किया था अठारह सौ चौहत्तर से। उन्नीस सौ सात में जमशेदपुर में बेटा लोहा इस्पात उद्योग इसकी स्थापना की गई। भारत में दूसरी और तीसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान खास करके लोहा इस्पात उद्योगों की स्थापना पर विशेष बल दिया गया था। बेटा दूसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान भिलाई, राउरकेला और दुर्गापुर में लोहा इस्पात उद्योग स्थापित किया गया और तीसरी पंचवर्षीय योजना में बोकारो में लोहा इस्पात उद्योग है वो स्थापित किया गया था। ध्यान रखना, भिलाई छत्तीसगढ़ में है, राउरकेला उड़ीसा में है, दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में और बोकारो झारखंड में है। दोस्तों ध्यान रखें, भिलाई में जो लोहा इस्पात उद्योग स्थापित हुआ वो सोवियत संघ के सहयोग से है, राउरकेला में जर्मनी के सहयोग से है, दुर्गापुर में बेटा इंग्लैंड के सहयोग से है और बोकारो में है ये सोवियत संघ के सहयोग से स्थापित किया गया है। फिर अपने तीसरी बात की, वो बात की है पर्यटन उद्योग की। तो ध्यान रखना, सबसे पहली बात, पर्यटन को बेटा उद्योग का दर्जा देने वाला जो राज्य रहा है वो राजस्थान रहा है। राजस्थान में चार मार्च उन्नीस सौ नवासी को मोहम्मद यूनुस समिति की सिफारिश पर पर्यटन को उद्योग का दर्जा है वो दिया गया। भारत में पर्यटन है इसको निर्धूम या धुआं रहित उद्योग की उपमा दी जाती है। भारत में पर्यटन विकास के लिए एक संस्था है I T D C, Indian Tourism Development Corporation, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में हुई। I T D C है, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। इसी प्रकार राजस्थान में पर्यटन विकास के लिए एक संस्था है R T D C, Rajasthan Tourism Development Corporation. R T D C की स्थापना कांता ठाकुर समिति की सिफारिश पे हुई। इसकी स्थापना है वो बेटा चौबीस नवंबर उन्नीस सौ अठहत्तर को हुई थी। एक अप्रैल उन्नीस सौ उन्यासी से इसने अपना काम करना प्रारंभ किया और इसका मुख्यालय है वो जयपुर में है। दोस्तों ध्यान रखना, राजस्थान की जी डी पी में पर्यटन का योगदान है वो बारह प्रतिशत है। भारत में सर्वाधिक विदेशी पर्यटक वो संयुक्त राज्य अमेरिका से आते हैं और राजस्थान में सर्वाधिक विदेशी पर्यटक है वो फ्रांस से आते हैं।